जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। ये सिर्फ फिल्मी डायलॉग ही नहीं, आपको आप ये रियल लाइफ से रिलेट करना पड़ेगा कि जब तक आपको अपनी टारगेट नहीं मिल जाती है, जब तक आपको अपनी सफलता नहीं मिल जाती है, तब तक आपको संघर्ष करना ही पड़ेगा, करते रहना ही है। हम आपके साथ हैं, हम अक्सर उन भाइयों के साथ हैं जो रेगुलर इस चैनल पे वीडियो आने का इंतजार करते हैं। व्यूज तो आने के लिए तीन पर, तीन हज़ार से भी प्लस, दो हज़ार से भी प्लस आता है, लेकिन उन भाइयों को नहीं जो टाइम पास के लिए वीडियो देखते हैं, उन भाइयों के लिए हम वीडियो अपलोड करते हैं जो अक्सर क्वेश्चन भी पूछते हैं, हालांकि क्वेश्चन भी पूछते हैं और पढ़ने की चेष्टा भी रखते हैं। चलिए एक हम लोग Jharkhand geography के एक भयंकर कॉन्सेप्ट के बारे में चर्चा करेंगे। कॉन्सेप्ट आपका ये है, हालांकि कुछ भाइयों को ये प्रॉब्लम हो जाती है कि जो नदी का अपवाह क्षेत्र है, कभी कभी आ जाता है दक्षिणी पश्चिमी अपवाह क्षेत्र, क्या आता है दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र, कभी आपका आता है दक्षिणी पूर्वी, पूर्वी अपवाह क्षेत्र, कभी आता है उत्तर द, उत्तर पश्चिमी अपवाह क्षेत्र। अरे यार याद करने में थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, कभी कभी बोल देता लोग दक्षिणी पूर्वी है या पूर्वी दक्षिणी है, कभी कभी बोल देता आपको उत्तर दक्षिणी है या दक्षिणी उत्तरी था। ये चीज़ें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करने में काफ़ी डिफिकल्ट होता है, यही चीज़ें कन्फ्यूजन हो जाती है लोगों के बीच। तो देखिए हम आपको क्या बता रहे हैं, बता क्या रहे हैं कि कोई भी नदी का अपवाह क्षेत्र किधर है। अपवाह क्षेत्र कहने का मतलब कि कोई भी नदी जो किधर प्रवाहित होती है, उनका प्रवाह क्षेत्र किधर है, किधर से होकर गुजरती है, किस दिशा में होकर गुजरती है। तो हालांकि अगर आप कोई स्टैंडर्ड बुक पढ़ते हैं तो वहां दिख, दिखता है कि यह नदियां को जो Jharkhand नदियों का अपवाह क्षेत्र है वह पांच दिशाओं में है। पहले पूर्वी अपवाह क्षेत्र, चीजों को आप लोग देखिएगा, पूर्वी अपवाह क्षेत्र कॉन्सेप्ट यहाँ क्लियर होगा, जो कि आपको कभी भूलने भूलेंगे नहीं। पूर्वी अपवाह क्षेत्र आपका आता है दक्षिणी अपवाह क्षेत्र, दक्षिणी अपवाह क्षेत्र, उत्तरी अपवाह क्षेत्र, उत्तरी अपवाह क्षेत्र, उत्तरी दक्षिणी अपवाह क्षेत्र, उत्तरी उत्तरी दक्षिणी, इससे हम लोग पहले लिख लेते हैं हम लोग दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र, दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र, अपवाह क्षेत्र, उत्तरी पश्चिमी अपवाह क्षेत्र। ये चीजों याद करने में थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। कभी कभी लोग बोल देता है पूर्वी दक्षिणी अपवाह क्षेत्र था या पश्चिमी उत्तरी अपवाह क्षेत्र था, लेकिन हकीकत क्या होता है उत्तरी पश्चिमी अपवाह क्षेत्र और दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र। चीजें अब आपको ये भी कंफ्यूज होता है पूर्वी था दक्षिणी था, ये तो आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखना है। देखिए क्या होता है, यही तो कॉन्सेप्ट समझना था आपको। ये आपका उत्तर है, ये आपका पूर्व है, पूर्व है, ये आपका दक्षिण है और ये आपका पश्चिम है। ठीक है, चीजें ये पश्चिम है, एक तो आपको ये याद रखना है पूर्वी अपवाह क्षेत्र, जैसा कि हम आपको बताएं, दक्षिणी अपवाह क्षेत्र जैसा कि आपको बताएं, उत्तरी अपवाह क्षेत्र, चाहे तो पूर्वी अपवाह क्षेत्र, उत्तरी अपवाह क्षेत्र, दक्षिणी अपवाह क्षेत्र। अब ये प्रश्न ये आता है कि पश्चिमी अपवाह क्षेत्र क्यों नहीं है भाई? क्योंकि यहाँ इधर नदी नहीं गुजरेगी, नदी का प्रवाह क्षेत्र इधर नहीं होता है। अब बात ऐसा ऐसा भी आता है कि क्यों नहीं होता है भाई, बात ऐसा है कि इधर पाट क्षेत्र है, ये जो एरिया आपका आता है पाट क्षेत्र के अंतर्गत आता है और पाट क्षेत्र की ऊंचाई ऊंचाई जो है वो अधिक है। अब कोई भी नदी जो बहेगी वो ऊंचे स्थान की ओर बहेगी नहीं, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर बहती है तो तो हाई लेवल से लो लेवल की ओर बढ़ती है। चूंकि यहाँ ये हाई लेवल है तो इधर बहेगी नहीं, अर्थात कहने का मतलब कि इधर ऊंचा स्थान है इसलिए यहाँ नदी का प्रवाह इधर नहीं है। अब बात आता है कि तीन चीजें तो हमको याद हो गई, पूर्वी अपवाह क्षेत्र, उत्तरी अपवाह क्षेत्र, दक्षिणी अपवाह क्षेत्र और पश्चिमी तो नाम ही नहीं लेना है कभी नदी के बारे में कि नदी इधर भी बहती है, क्योंकि इधर ऊंचा पहाड़ है, पहाड़ नदी में नहीं बहेगी, उसका प्रवाहित इधर नहीं होगा। अब प्रश्न आता है कि दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र और उत्तरी पश्चिमी अपवाह क्षेत्र कैसे याद रखेंगे? तो आपको पता है ना कि एंटी क्लॉक चलना है आपको, क्लॉक तो ये हो गया ना, एंटी क्लॉक आपको चलना है, घड़ी रोट ऐसे एंटी क्लॉक चलना है। एंटी क्लॉक चलना कहने का मतलब कि दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र, यहां से आपका चौथा ऑप्शन निकल के आया। क्या निकल के आया? पहले आपका आया था पूर्वी, उत्तरी, दक्षिणी, तीन ऑप्शन पहले आया था जो कि आपको याद हो चुका है। चौथा आपका ये आता है कि दक्षिणी पूर्वी एंटी क्लॉक अल्टरनेट लेके फिर चलना है, ऐसे एंटी क्लॉक चलना है, दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र एंटी क्लॉक, एक को एंटी क्लॉक चलना है प्लस अल्टरनेट चलना है, एक को छोड़ देना है। उसके बाद उत्तरी पश्चिमी अपवाह क्षेत्र, पांच चीजें आपको क्लियर हो गई। फिर फाइनल क्या आता है? उत्तरी अपवाह क्षेत्र, पूर्वी अपवाह क्षेत्र, दक्षिणी अपवाह क्षेत्र, दक्षिणी पूर्वी अपवाह क्षेत्र, एक को छोड़ देना है। उसके बाद उत्तरी पश्चिमी अपवाह क्षेत्र, चीजें आपको समझ आ गई। अब बात आती है कि एक एक एग्जाम्पल दे दीजिए कि कौन कौन ऐसे नदी हैं जो पूरब की ओर बहते हैं। तो आपको मैं अगर एक एक एग्जाम्पल दे तो पूर्वी नदी, पूर्वी पूर्वी अपवाह क्षेत्र जिस नदी का अपवाह क्षेत्र है वो दामोदर नदी है, ठीक है। उत्तर में आप समझिए पुनपुन नदी, हालांकि है तो और नदी, लेकिन एक एक एग्जाम्पल देते हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा। आपका आता है पश्चिम तरफ तो बहेगी नहीं, तो आता है कि उत्तर पश्चिमी की के लिए कौन बहती है? तो कोई नहीं बहती है, उत्तरी कोयल नदी बहती है। क्या बहती है? उत्तरी कोयल नदी बहती है, ठीक है। अब बात आता है दक्षिणी तरफ, दक्षिणी तरफ शंख नदी बहती है, दक्षिणी कोयल नदी बहती है। चीजें आपको क्लियर हो गया। अब आता है कि दक्षिणी पूर्वी तरफ कौन बहती है? तो दक्षिणी पूर्वी तरफ आपका स्वर्ण रेखा नदी बहती है। स्वर्ण रेखा नदी वही नदी जो रांची के नगड़ी गांव से निकलती है, वही नदी जो रांची के नगड़ी गांव से निकलती है, वही नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है, वही नदी जिसमें जिसमें सोने के अंश पाए जाते हैं। उम्मीद है दोस्तों चीजें आपको समझ आई होगी। अगर आप चीज़ों को समझ पाते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, नहीं आता है तो फिर हम आपका हिस्सा अलग वे में समझाने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है चीज़ आपको समझ आई होगी। अगर फिर भी किसी तरह के डोटा किसी तरह की परेशानी आपके मन में आ जाती है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। चलिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।